नमस्कार, मैं ललित प्रजापति और News18 के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। पुनीत भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आजकल एक देश है बहुत चर्चा में है, वो कह रहा है कि कभी उसे ब्रिक्स का हिस्सा बनना है, फिर कभी वो कहता है कि मुझे शांति करवानी है, फिर कभी वो कहने लगता है कि जो सारे इस्लामिक कंट्रीज़ हैं वो एक हो जाएं। तुर्की की बात हो रही है। erdoğan के आने के बाद तुर्की में बहुत कुछ बदला है। मसलन उन्हें कहा जाता है खलीफा, इसके अलावा उन्हें तानाशाह की भी उपाधि कई लोग देते हैं। इन सब के बीच आज तुर्की से चर्चा को शुरू करेंगे और जो स्वघोषित चौधरी बनते हैं अमेरिका, वहां तक भी इस चर्चा को लेकर जाएंगे। आ, लेकिन सबसे पहले पुनीत, तुर्की से शुरुआत करते हैं।
जी।
कहाँ तो शांति की बात हो रही थी और कहाँ तो अब तुर्की ऐसा लग रहा है कि वो इजराइल पे तुनक रहा है।
हम्म। हम्म।
आ, ये स्थितियां बनने चली हैं।
हम्म, बिल्कुल। देखिए, तुर्की की अगर बात की जाए तो नाटो का सदस्य है और अमेरिका, तुर्की और कई सारे देश जो हैं, कुल बत्तीस देश हैं नाटो में। और इसके बावजूद तुर्की का जो रंग ढंग या चाल चलन जिसको हम कह लें, तो वो एक गुट में साथ तो है, लेकिन गुट में साथ होने के बावजूद अलग खड़ा रहने वाला और अपनी अलग राग अलापने वाला मुल्क है तुर्की। और बार बार तुर्की अपने अपने बयानों से, आ, अपने आ, जो जिस तरीके के आ, उनकी कूटनीतिक बातचीत है और वो सारी चीज़ें उनके आ, आ, ये कह लें कि आ, उनके स्टांस जो होते हैं तुर्की के, वो बाकी देशों को चिंता में भी डाल देते हैं, क्योंकि तुर्की रशिया जो कि नाटो के खिलाफ लड़ रहा है उसके साथ भी खड़ा हुआ है, लेकिन तुर्की तुनक क्यों रहा है? यहाँ अब शुरुआत कर लेते हैं इसी से। तुर्की तुनक इसलिए रहा है क्योंकि इजराइल के ऊपर वो कह रहा है कि बर्बर इजराइल ने कार्रवाई की है और इसी से तुर्की नाराज़ है। क्यों कार्रवाई की है इजराइल ने बर्बर, क्यों, इसके पीछे कारण क्या है? दरअसल अभी हाल ही में वेस्ट बैंक में जो इजराइल की तरफ से लगातार हमले किए गए हैं, इसमें एक घटना घटी और इसमें घटना जो घटी वहाँ पर idf यानी कि इजराइल डिफेंस फोर्स जो है उसकी तरफ से वहाँ पर सैन्य कार्रवाई की गई, एक ऑपरेशन छेड़ा गया। यहाँ पर इस वेस्ट बैंक के इलाके में दरअसल एक कैंप स्थापित या एक बस्ती स्थापित करने की कोशिश की जा रही थी, यहूदी बस्ती। इसको लेकर यहाँ के लोग विरोध कर रहे थे और विरोध कर रहे थे और वो हिंसक हो गया। ये इजराइल का कहना है कि वो हिंसक हो गया और इसके बाद idf ने सैन्य कार्रवाई की। idf ने सैन्य कार्रवाई की और कुछ लोगों को गोली मारी गई। इसमें सबसे बड़ी बात एक है कि इसमें आइसेनुर एग्जी ईगी, ये एक महिला का नाम है जो कि Turkey और अमेरिकी मूल की ये महिला है, दोनों देशों की उसके पास नागरिकता है, उसकी मौत हो गई और उसको गोली मारी गई सर में और इसी को लेकर तुर्की नाराज़ हो गया है और तुर्की अब ये कह रहा है कि गंभीर परिणाम इजराइल को इसके भुगतने पड़ेंगे। उन्होंने सोशल मीडिया पर, तुर्की के राष्ट्रपति erdoğan जो हैं, सोशल मीडिया पर उन्होंने लिखा है कि ये कार्रवाई इजराइल की तरफ से जो की गई है ये बर्बर कार्रवाई है और अब वो कह रहे हैं मुस्लिम देशों को भी साथ आने को।
और बिल्कुल, और जैसे आपने जिक्र किया, एक मौके की तरह erdoğan इसे ले रहे हैं। erdoğan को आप एर्दोगन भी नाम आपने सुना होगा, erdoğan भी उनका नाम सुना होगा। और हमने जैसा कहा कि तुर्की बहुत सारे मोर्चों पर, जैसा पुनीत अभी डिकोड कर रहे हैं कि तुर्की के जो जो तरीका है वो अभी हाल फिलहाल के दिनों में बहुत बदला है। एक और ख़ास बात यह है कि तुर्की हमेशा पाकिस्तान के पक्ष में खड़ा रहा है कश्मीर के पॉइंट ऑफ व्यू को लेकर। इस वजह से भारत से भी बहुत चीज़ें जुड़ती हैं। अब क्या वाकई पुनीत युद्ध जैसी स्थिति बन गई है, और अगर युद्ध जैसी स्थिति बन गई है तब क्या होने वाला है?
देखिए, युद्ध जैसी स्थिति तो बन रही है क्योंकि तुर्की, आप जान ही रहे हैं, तुर्की के बारे में आप मुझसे बेहतर समझ रहे हैं। आपने बताया भी कि तुर्की के जो स्टांस हैं या तुर्की के जो उसका चाल चलन या उसका जो रवैया है वो ऐसा लगता है कि वो साथ में तो खड़ा है लेकिन फिर भी बाहर अपने आप को अलग दिखाने की कोशिश करता है। सबसे बड़ी बात ये कि तुर्की जो है वो मुस्लिम ब्रदरहुड को अब बढ़ावा दे रहा है और ये इजराइल की तरफ से आरोप भी लगाया जाता है कि ईरान हो या तुर्की हो, एक दूसरे को सपोर्ट कर रहे हैं। तो इसराइल भी ये मान रहा है और तुर्की की तरफ से अगर ये कह दिया गया है कि जो हमला आपने किया ये बर्बर था और आपको गंभीर परिणाम भुगतने होंगे, तो उसका मतलब हम समझ सकते हैं कि एक बड़ा युद्ध छिड़ सकता है और तुर्की और इजराइल आमने सामने हो सकते हैं। हालांकि दोनों देशों की दूरी बड़ी ज़्यादा है और करीब 1200 किलोमीटर की दूरी दोनों देशों के बीच में, अगर मैप पे देखेंगे तो उसमें साफ हो ही जाएगा।
हम्म।
लेकिन इसके बावजूद भी तुर्की जो है वो नाराज़ हुआ पड़ा है, तो आप समझ सकते हैं कि ये स्थिति गंभीर हो सकती है।
वाकई। और अभी पुनीत चूंकि जिक्र कर रहे हैं, मैं इसराइल के रिएक्शन पर भी बात करूंगा, लेकिन जब भी इसराइल का नाम आता है ऐसा लगता है कहीं कोई उपद्रव तो नहीं हो गया। एक मैं ताज़ा अपडेट आपको दे दूं कि अभी अभी खबर ये मिल रही है, कुछ जो एक international news सोसाइटी है उसने ये खबर दी है कि जो इसराइल है उसने अभी सीरिया पे हमला किया है। तकरीबन 16 लोगों के मारे जाने की खबर है, 30 से ज़्यादा घायल होने की बात भी निकलकर सामने आ रही है। इस पर आगे हम चर्चा करेंगे, लेकिन आज हमारा जो पॉइंट है वो इसराइल, तुर्की, अमेरिका, इन सब को लेकर है। आ, तो अगला सवाल मेरा यही है कि इसराइल का किस तरह का रिएक्शन आया? वो बहुत क्विक रिएक्टिव है नेतन्याहू इन सब मामलों में, अगर उन पर कुछ किसी भी तरह का
हम्म। देखिए, एक्चुअल में <laughs> इसराइल का क्या है कि इसराइल, जैसे आपने बताया कि सीरिया पर उसने हमला कर दिया, इसराइल lebanon पर भी हमला कर देता है, इसराइल hezbollah पे भी हमले करता है, इसराइल हमास पर भी हमले करता है। और हमले जब करता है या वेस्ट बैंक में उसकी सैन्य कार्रवाई होती है तो उसके पास कोई ना कोई एक तर्क होता है कि हमने ये क्यों किया है।
हम्म।
सीरिया पर भी हमला कर दिया तो lebanon से सटा हुआ है सीरिया देखिए, और वहाँ पर सैन्य ठिकानों पर हमला किया है। तो कुछ ना कुछ इसराइल ये बता देता है कि साहब वहाँ हमारे के ख़िलाफ़ हमारे ख़िलाफ़ जो है वो साजिशें बुनी जा रही थी। और अभी हाल ही में जो वेस्ट बैंक की बात हम कर रहे हैं, वेस्ट बैंक में जो हमले हुए, इसराइल की तरफ से ये कहा जा रहा है, उसकी तरफ से प्रतिक्रिया जो आई है वो ये कहा जा रहा है कि जिस तरीके से गाज़ा से हमास की तरफ से हमले हुए थे बीते साल सात अक्टूबर को जो हमला शुरू हुआ था, वैसा ही कुछ तैयारी जो है वेस्ट बैंक में की जा रही थी और जो लड़ाके हैं हमास के लड़ाके वहाँ पर पूरी तैयारी कर रहे थे और इसीलिए ये सैन्य कार्रवाई यहाँ पर ज़रूरी हो जाती है, इसलिए हमने यहाँ पर ये एक्शन लिया है। बावजूद इसके कि इंटरनेशनल दबाव बना हुआ है इसराइल के ऊपर कि ऐसा नहीं किया जाना चाहिए, क्योंकि बीते दिनों हमको याद है कि छः इजरायली नागरिक जो इनको बंधक बनाया गया था उनकी मौत हो गई थी और इसी को लेकर benjamin netanyahu अपने ही घर में घिरे हुए हैं, उनके खिलाफ खूब प्रदर्शन भी चल रहा है। अमेरिका भी इससे नाराज़ था। दूसरी तरफ जो मध्यस्थता करने के लिए
वेस्ट बैंक की घटना को लेकर भी इसराइल की अंदर ही अंदर बहुत आलोचना हुई है, इसराइल के अंदर।
यस, मैं वही कह रहा हूँ, इसराइल के अंदर क्यों?
हाँ,
क्योंकि लाखों लोग सड़क पर उतर आए और ये कह रहे हैं कि benjamin netanyahu जानबूझ करके युद्ध को छेड़े हुए हैं, उसको लंबा खींचने की कोशिश कर रहे हैं, अपने सत्ता में बने रहने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि benjamin netanyahu सबसे लंबे समय तक पद पर रहने वाले वहाँ के प्रधानमंत्री हैं। तो एक सत्ता की हनक भी आ जाती है और यही आरोप उन पर लग रहा है। अमेरिका की तरफ से भी ये कहा गया कि इसकी ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि शांति की बात एक तरफ आप करते हो और दूसरी तरफ आप ये कहते हो कि दूसरी तरफ आप वेस्ट बैंक में सबसे बड़ा जो है वो हमला लगातार बनाए हुए, तो ये आप कैसे कर रहे हैं? दोनों तरफ कैसे चल सकते हो? शांति की बात करते हो और फिर युद्ध युद्ध भी छेड़े रखते हो, तो ये कैसे होगा? इसी को लेकर विरोध है।
तो क्या क्या इसराइल ने इस बात को लेकर जो तुर्की बोल रहा है, बेरहम बता रहा है और कंट्रीज को एकजुट होने की बात कर रहा है, ख़ास तौर पे इस्लामिक कंट्रीज जिनसे लगभग लगभग पूरा इसराइल घिरा हुआ है, तो इसे लेकर इसराइल का क्या कोई रिएक्शन आया है अभी आपकी नज़र में आया कि क्या कह रहा है इसराइल?
हम्म। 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 देखिए, इसराइल की तरफ से कोई रिएक्शन तो नहीं आया, लेकिन इसराइल की तरफ से ये ज़रूर बार-बार ये कहा जा रहा है, क्योंकि देखिए अभी हाल ही में जो जिस तरीके से लगातार घटनाएं हुई हैं, उसके बाद इसराइल की तरफ से ये कहा जा रहा है कि इसके पीछे ईरान का हाथ है। और मसलन आज ही हमने एक ख़बर बताई और उसमें बताया कि तीन इजरायली नागरिकों की हत्या कर दी गई। जॉर्डन से ये मामला सामने आया। जॉर्डन की सीमा भी बिल्कुल सटी हुई है और वहाँ जो हुई तो जॉर्डन से इसराइल के रिश्ते बहुत अच्छे हैं, लेकिन इजरायली प्रधानमंत्री benjamin netanyahu जो हैं वो ये कह रहे हैं कि इसके पीछे कहीं ना कहीं ईरान का हाथ है, क्योंकि ईरान इस तरीके से प्रॉक्सी वॉर लड़ता रहता है, चाहे फिर वो गाज़ा पट्टी से हमास की बात हो या फिर lebanon से hezbollah की बात हो, वो इसी तरीके से वॉर लड़ता है। और इसीलिए ये जो मैंने आपको बताया कि तीन इजरायली नागरिकों की जो मौत हुई है, इस मामले में भी उंगली या शक की सुई जो है वो ईरान पर ही घुमा रहे हैं। और अभी भी अगर ये जो सब कुछ चल रहा है, इस मामले में भी घूम फिर कर बात जो है वो benjamin netanyahu की तरफ से ईरान पर ही जाएगी।
बिल्कुल, एक एक जो जहां से दरअसल इस चर्चा का जो मूल बिंदु है वो ये है कि तुर्की ये चाहता है कि जो मुस्लिम कंट्रीज़ हैं वो एक हो जाएं, इस तरह की बातें तुर्की कर रहा है। इससे लेकर मैं आपसे विस्तार से पूछूंगा, लेकिन बात ये आ रही है कि तुर्की इस तरह की बातें कर रहा है, मुस्लिम कंट्रीज़ एक हो जाएं। ये और बात है कि जो टॉप टेन कंट्रीज़ हैं जहां मुस्लिमों की आबादी, मसलन भारत तीसरे नंबर पर है, दूसरे पर पाकिस्तान है, इससे पहले इंडोनेशिया है। भारत के बारे में कहा जाता है 2050-60 तक सबसे ज़्यादा जो मुस्लिम आबादी वाला दुनिया में देश होगा वो भारत होगा। तकरीबन 200 करोड़ के आसपास मुस्लिम पूरी दुनिया में है। तो तुर्की क्या क्या इन सबको एकजुट करना चाहता है, अपना दबदबा बताना चाहता है?
हम्म
2020 के आसपास अगर मैं गलत नहीं हूँ तो उसका सऊदी अरब से इस बात को लेकर विवाद भी हुआ था। अच्छा, सऊदी अरब के दबदबे की एक वजह है, मुसलमानों की जो सबसे पवित्र जगह है मक्का मदीना, वो दोनों सऊदी के पास हैं और सऊदी काफ़ी हद तक एक खुले हुए मुल्क की तरह उसका व्यवहार रहा है।
बिल्कुल।
अब मैं वापस इसी पॉइंट पे आ रहा हूँ कि तुर्की ये सब कर क्यों रहा है?
देखिए, तुर्की जो है अब अभी अगर बात कर ली जाए तो erdoğan जो हैं वो ये कह रहे हैं कि इजराइल का बढ़ता प्रभुत्व और जो इजराइल अपनी पावर को बढ़ा रहा है उसको रोकने के लिए सारे मुस्लिम कंट्रीज़ को एक होना होगा। और ये वही बात है जो ईरान की तरफ से इसके पहले <laughs> वक्त में कही जाती रही है। और जो आप सऊदी अरब की जो बात बता रहे हैं तो देखिए, सऊदी अरब का सीधा हिसाब है बिजनेस, बिजनेस से दुनिया चलती है, पैसा आता है, पर्यटन को बढ़ावा मिलता है, सारी चीज़ें हैं, तो वो उसके ऊपर फोकस किए हुए है।
नहीं, लेकिन erdoğan भी मुस्लिमों के नाम पे erdoğan भी तो करना वही चाहते हैं, उसी बिजनेस की बात है।
और वो इस
वो कह रहे हैं हमको ब्रिक्स में ले लो एक तरफ, erdoğan कह रहे हैं कि हमको ब्रिक्स में ले लो, वो नाटो में भी है।
हम्म हम्म वो नाटो में भी हैं। हाँ।
अब वो कह रहे हैं कि सारे मुस्लिम कंट्री एक हो जाएं।
हाँ।
अब जब ये बात आएगी तो ओआईसी भी इसमें आ जाएगा और ओआईसी में दखल ज्यादा सऊदी अरब का है।
हाँ। वो वो एक्चुअल में वो एक्चुअल में क्या है कि वो अ, तुर्की जो है अब नया तुर्क बनने की कोशिश में लगा हुआ है कि हम इस तरफ भी रहेंगे, हम उस तरफ भी रहेंगे, हम इनके साथ भी रहेंगे, हम हम उनके साथ भी रहेंगे।
<laughs> हाँ,
क्योंकि बीते अगर कुछ वक्त की बात कर ली जाए तो तुर्की ने अपने आप को डेवलप किया। ख़ास तौर पर अगर सैन्य उपकरणों की बात कर ली जाए या फाइटर जेट्स को बनाने की बात की जाए तो वो अमेरिका को कहीं ना कहीं टक्कर दे रहा है। और अगर सैन्य ताकत की भी बात कर ली जाए तो सैन्य ताकत में पूरी दुनिया में ग्यारहवें नंबर पर है तुर्की। तो आप ये समझिए कि तुर्की अब अपने आप को वो चाहता है कि एक नया बॉस अब जो है वैश्विक प्रभुत्व अपनी दिखाने की कोशिश कर रहा है वो।
वैश्विक प्रभुत्व। अच्छा, एक तरफ ये नेटो में है, वो ठीक है कि अमेरिका डांटता रहता है इसराइल को कभी कभार, पर अंदर खाने तो बड़ी गहरी दोस्ती है अमेरिका और इसराइल की।
नहीं, लेकिन देखिए अभी अभी अंदर खाने दोस्ती है, लेकिन अभी जो छह इजरायली मारे गए उसके बाद, और ये ये जो वाक़या हुआ वेस्ट बैंक वाला, जो जिसके बारे में हम जिक्र कर रहे थे, जिसमें तुर्की अमेरिकी नागरिकता, दोहरी नागरिकता वाली महिला जिनका नाम है आइसेनूर एग्जी इगी, इनकी जो हत्या हुई है, इनको जो मार डाला गया, इसमें चूंकि ये अमेरिका मूल की भी थी, तो दो मुल्क ऐसे हैं अभी तक हमको जो अगर वहाँ के नागरिक को कुछ हो जाता तो सबसे ज़्यादा टेंशन में आ जाते हैं।
वो हाँ। हाँ। हम्म।
जैसे इसराइल पहला तो है और अमेरिका उसके पहले है ही।
हाँ, अमेरिका फर्स्ट उसकी पॉलिसी है।
हाँ, अमेरिका फर्स्ट उसकी पॉलिसी भी रही है। तो एक तो ये नाराज़गी, दूसरी बात कि छः अब अब वैश्विक दबाव इसराइल पर बढ़ता जा रहा है। बीते कुछ दौर दिनों में देखा जाए तो वैश्विक दबाव इस लिहाज से बढ़ रहा है कि लगातार अमेरिका भी ये कह रहा है कि शांति स्थापित हो जाए, हमास से जो है युद्ध खत्म हो जाए। फिर दूसरी तरफ ब्रिटेन ने भी अपनी सैन्य मदद जो ब्रिटेन की तरफ से दी जाती थी, हालांकि ब्रिटेन डायरेक्ट डील नहीं करता है, ब्रिटेन डायरेक्ट डील नहीं करता, हथियार नहीं सप्लाई करता है, लेकिन ब्रिटिश कंपनियां उनको निर्यात का लाइसेंस देने का काम करता है। तो उसको भी, क्योंकि ये ब्रिटेन भी मा, मान रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार कानूनों का उल्लंघन हो सकता है इन हथियारों के दम पर। कुल मिलाकर प्रेशर <laughs> बनाने का खेल ये पूरा चल रहा है और तुर्की भी यही कर रहा है, तुर्की भी इनडायरेक्ट प्रेशर बनाने की कोशिश कर रहा है इसराइल के ऊपर।
नहीं, ये बहुत अच्छी बात लगती है अमेरिका की, या जो हथियार का धंधा करते हैं, ये इतनी मासूमियत से मानवाधिकारों की बातें करते हैं और हथियार धड़ल्ले से सप्लाई करते हैं। खैर, तो क्या ये माना जाए, आपने ब्रिटेन का जिक्र किया, अमेरिका का जिक्र किया, अंदर खाने से इसराइल में वैसे ही विरोध प्रदर्शन लगातार बढ़ रहे हैं, वो चाह रहे हैं कि अब बंधकों की रिहाई होनी चाहिए शांति की मेज पर बैठकर।
हम्म। हम्म।
क्या नेतन्याहू की स्थितियां लगातार बिगड़ती जा रही हैं?
हाँ, बिल्कुल, नेतन्याहू की स्थितियां जो हैं वो लगातार बिगड़ती जा रही हैं, प्रेशर बढ़ता जा रहा है और हमले दर हमले, आप आपने जैसे बताया कि सीरिया पर हमला कर दिया, उधर lebanon भी बिल्कुल सटा हुआ है, उधर एक हमला और हो गया जो कि हमने आपको बताया कि तीन इजरायली नागरिकों की हत्या कर दी गई।
हम्म।
तो एक वो मामला है, गाज़ा पट्टी जो है वहाँ पर पहले ही चल रहा है, वेस्ट बैंक में चल रहा है, तो हर तरफ से, और फिर घर के अंदर ही घिरे हुए हैं। लोग मान रहे हैं कि नेतन्याहू युद्ध को जानबूझ के खींच रहे हैं, वो शांति नहीं होने देना चाहते हैं और युद्ध को जानबूझकर छेड़े हुए हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं अमेरिका की तरफ से दबाव बनाया जा रहा है। युद्ध शांति की बात कही थी कि नौ दिनों तक शांति, अलग अलग क्षेत्रों में शांति, लेकिन उम्मीद तो यही की जा रही थी ना कि शांति हो। जबकि हैरानी की बात यह है कि benjamin netanyahu, आप सोचिए कि अमेरिका के विदेश मंत्री ब्लिंकन जो हैं वो लगातार लगातार दौरे कर रहे हैं कि शांति स्थापित हो सके। मिस्र लगातार कोशिश कर रहा है शांति स्थापित हो सके, कतर लगातार कोशिश कर रहा है कि शांति स्थापित हो सके, लेकिन फिर benjamin netanyahu कह रहे हैं कि अभी हम उस स्थिति में पहुंचे नहीं है कि शांति की बात हो सके। वो ये कह रहे हैं कि हम उस लेवल पर या उस बिंदु तक पहुंचना चाहते हैं। आप समझ रहे हैं कि युद्ध हम अभी भी बंद नहीं करेंगे और इतना तोड़ देंगे, इतना तोड़ देंगे, उसके बाद फिर शांति की बात होगी। एक प्रकार से उनका इशारा यही हो रहा है।
अच्छा, ए, एक लास्ट क्वेश्चन कि अगर जंग के हालात बन रहे हैं, फिर से दो मुल्कों के बीच टेंशन जैसी स्थितियां आ रही हैं, तब कौन किस पर भारी?
हम्म। देखिए कौन किस पर भारी, तो ग्लोबल फायर पावर एक रैंकिंग होती है। साल 2023 की ग्लोबल फायर पावर की अगर बात कर ली जाए तो इजराइल का नंबर इसमें 145 मुल्कों की ये ग्लोबल फायर पावर होती है, आ, इनकी लिस्ट है।
ठीक।
इसमें इसराइल का नंबर 18वें नंबर पर है, जबकि तुर्की का नंबर 11वें नंबर पर है। एक तो ये बात हो गई। दूसरी बात कि तुर्की जब मुस्लिम देशों को साथ में लाने की बात कर रहा है तो हो सकता है कि कुछ मुस्लिम देश साथ में ना भी खड़े हों, तब भी अगर देखा जाए तो सीरिया जिसके ऊपर हमला कर दिया, एक खबर ये आती है, ईरान पहले से है, lebanon पहले से है और यमन, ये सब भी साथ में तुर्की के आकर खड़े हो सकते हैं।
और ये बदकिस्मती से सब पड़ोसी अड़ोस पड़ोस में हैं इजराइल के।
अड़ोस पड़ोस में आप देखिए ना, सबसे बड़ी बात क्या है कि दुनिया कितनी बड़ी है। आप और हम अभी जिक्र कर रहे थे जब मैप में सारे सब कुछ देख रहे थे, <laughs> दुनिया इतनी बड़ी है लेकिन दुनिया का पूरा का पूरा फोकस कहाँ, मिडिल ईस्ट पर जाकर टिक गया है। वहाँ पर देश आपस में ही उलझे पड़े हैं। सबसे बड़ी बात है कि इजराइल, कहते हैं ना कि आप ही ने पिछली बार जब हम बात कर रहे थे कि पड़ोसी हम चुन नहीं सकते, पड़ोसी तो हमको मिलते हैं, तो पड़ोसी मिले हैं और पड़ोसी मिले हैं और पड़ोसियों से ताल्लुकात अच्छे रखना चाहिए, लेकिन वहाँ तो लगातार भिड़ंत हुई जा रही है।
हाँ,
और अगर देखा जाए तो इसराइल में ही वेस्ट बैंक भी उसी के अंदर का हिस्सा पड़ता है, वहाँ पर भी लगातार बम छोड़े जा रहे हैं, रॉकेट छोड़े जा रहे हैं, ड्रोन से हमले किए जा रहे हैं, <laughs> सैन्य कार्रवाई की जा रही है। तो ये सब क्या चल रहा है, ये बड़ी हैरानी होती है वहाँ की तस्वीरें देखकर।
मतलब
आप सोचिए कि किस हालात में वहाँ के लोग, किस भय में वहाँ के लोग जी रहे हैं।
बिल्कुल सही बात है, पड़ोसी हम चुन नहीं सकते, जो दोस्त हमें मिले हैं या हमने बनाए हैं उनसे लगातार दुश्मनी जैसी स्थितियां हो रही, जैसे अमेरिका की नाराज़गी और जिसका आप जिक्र कर रहे हैं, जो प्रोटेस्ट कर रही थी महिला, उनका नाम बड़ा कठिन है, पुनीत याद कर पाते हैं, मैं नहीं कर पाता हूँ।
जी, आयसनूर एग्जी ईगी।
हाँ, तो चूंकि उनके पास दोहरी नागरिकता थी, एक तरह से और प्रवोक करना है। अमेरिका इज़ अमेरिका, अमेरिका के बारे में दुनिया जहान के बारे में वो बात करेगा, लेकिन अपने नागरिक को कुछ होना नहीं चाहिए। इसके बाद अमेरिका की सारी पॉलिसीज़ बदल जाती हैं, ये तय है। तो बात वहीं से शुरू हुई थी कि पड़ोसी आप तय नहीं कर सकते, दोस्त तय कर सकते हैं, और जो दोस्त तय आपने किए हैं वही उनसे ही अगर वही आपसे नाराज़ हो रहे हैं तो फिर ये सवाल है। और एक बात और है कि ये चर्चा इस वजह से भी ज़रूरी है, सोशल मीडिया ने दुनिया को इतना छोटा कर दिया है कि दुनिया के किसी कोने में कहीं कोई घटनाक्रम हो, असर आप पर पड़ेगा। तो आज के इस सोशल मीडिया पॉडकास्ट के में इतना ही, इजाज़त दीजिए। कुछ और आप देखना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं, आलोचना है, उन सबका बहुत स्वागत। पुनीत का भी धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।